सुरेंद्र राजपूत जी को आमंत्रित करता हूं। सुरेंद्र जी, स्वागत आपका। Congress ने तो धन्यवाद यात्रा भी शुरू कर दी, बड़ी जल्दी है आपको तो।
नहीं, नहीं रहनी चाहिए क्या?
नहीं, थोड़ा आराम कर लेते, कार्यकर्ताओं से कहते, कुछ ज्यादा रफ्तार नहीं पकड़नी है, जोश ज्यादा नहीं आ गया।
अब संविधान को, लोकतंत्र को बचाने के लिए मोह कहाँ विश्राम? हम लोग कैसे विश्राम करें भाई? आप एक बात बताइए, जब बाबा साहब की किताब छीनी जा रही है, जब अग्निवीर जैसी समस्या दी जा रही है कि जहां पर ठेके पर पुलिस और ठेके पर सेना और समूह गार खा के जो पद हैं वो भी संविदा पर, यानी आरक्षण उस पर भी खत्म।
कह रहे हैं गलती से
आप मुझे नहीं, अब ये तो समूह और समूह गा तो नहीं गलती से हुआ ना। पुलिस ठेके पर, रेल ठेके पर, तेल ठेके पर, सेना ठेके पर और समूह गा समूह खा भी ठेके पर, समूह गा समूह खा तो ठेके पर है।
नहीं, ठेके पे डीजीपी ने मना किया। हाँ
अभी तो गलती इन्होंने मानी है ताकि कंकड़ डाल करके मारा है इन्होंने, देखा है कि भाई क्या करेंगे। तो वहां पर विश्राम की ऐसी स्थिति कोई नहीं हो सकती। हां, मैं बहन अनिला जी का बड़ा धन्यवाद अदा करूंगा कि आज ऑन रिकॉर्ड भारतीय जनता पार्टी के आधिकारिक प्रवक्ता ने माना कि हां, भारतीय जनता पार्टी को कैंसर हो गया है और वो कीमोथेरेपी उनके उन्हें आती है।
सर, आप तो शब्द पकड़ रहे हैं सर, ये उन्होंने मेरे डायलॉग पर अपनी बात कही
नहीं, ये बात मैं ठीक है ना, हाँ वो अपनी जगह पर, लेकिन जो बात आई वो इससे ज्यादा मैं नहीं उसको खींचूंगा। हाँ, मैं आपको कुछ मुद्दे की बात कहना चाह रहा हूं। यहां पर मुद्दे की बात क्या है कि आज संजीव बालियान साहब और संगीत सोम साहब का झगड़ा सार्वजनिक पटल पर है, लिखा पढ़ी में, कोर्ट कचहरी में हो रहा है और एक दूसरे के ऊपर अनाचार के, कदाचार के, भ्रष्टाचार के आरोप लगा रहे हैं, जमीन खरीद फरोख्त के आरोप लगा रहे हैं, वो भी विदेश में।
जी,
अब मुझे जरा सा ये बता दें अनिला जी कि कहां है नरेंद्र मोदी जी की और अमित शाह जी की ईडी, सीबीआई, इनकम टैक्स जो कहते थे कि हम सूचना मात्र से उसको नेस्त नाबूद कर देंगे, और कहां है बाबा जी का बुलडोजर?
अपने वालों पे थोड़ी चला दी, अपने पे थोड़ी चला दी
आप हमको बताइए। या इसका मतलब तो ये हुआ ना खाली कि आप पिक एंड चूज करेंगे। विपक्ष के आदमी के पास होता, Brajesh Misra के पास होता, चाहे 58 ग्राम सोना हो, इनके घर तो आप इनकम टैक्स भेज देते और इनके हाथ में ईडी का नोटिस भी आप भेज देते।
सर। सर 2 तोला था सर, आप ज्यादा बता।
आप किसी भी नहीं नहीं ना ज्यादा था, नहीं 58 ग्राम था हमारे पास है, 5 तोला था सर।
<laughs> 2 तोला है सर, 2 तोला है सर, तो आप 5 तोला कहाँ दे दिए सर?
देखिए इस लफड़े में न रही है, हमारे पास लिखा पढ़ी में आपकी रसीद है, ठीक है ना। 58 ग्राम आपके पास सोना था और बाकायदा उसी में आपको सीबीआई इनकम टैक्स भेजी थी और ईडी का भेजा था नोटिस, और एक आपके और छापे पड़े थे, 72 घंटे छापे पड़े थे।
अच्छा ठीक, हाँ इनका जी जी, छापे पड़े थे सर, छापे। हाँ
और संजीव बालियान साहब और जी जी और सुनिए <laughs>
अच्छा है कि आप छापे में नहीं आए थे, वरना और सोना बढ़ा देते। जब 20 ग्राम को
संगीत सोम और बालियान साहब एक दूसरे के ऊपर खुलेआम भ्रष्टाचार का आरोप लगा रहे हैं। ना ईडी जा रही, ना एफआईआर हो रही है, ना क्या नाम बाबा जी का बुलडोजर जा रहा है, ना सीबीआई जा रही है, ना इनकम टैक्स जा रहा है। अब इसको देख लीजिए कि ये पिक एंड चूज है, जिसको कहते हैं ना अंधा बांटे रेवड़ी अपने अपने को दे।
आप इस चीज को इस
अरे महज आरोप लगाने देने भर से आप किसी का घर गिरा दोगे सर?
सर मैंने अरे आरोप लगा देने भर से मध्य प्रदेश, UTTAR PRADEsh, बाकायदा एक वो विधायक था Samajwadi Party का बरेली वाला, जिसका पूरा नक्शा पास था, है हाँ
पीपी वाले
पेट्रोल पंप बिना आरोप गिराने में स्पेशलिटी है।
जी, पेट्रोल पंप बिना आरोप के, बिना किसी चीज के बुलडोजर चला दिया, टोटल बुलडोजर चला दिया।
बुलडोजर तो बिना आरोप के जाता है।
और लोग आज नहीं कल परसों अधिकारी जेल जाएंगे, ये भी तय है। मैं आपको बताऊं, ये इस तरीके से।
धमका रहे हो।
अब आखिर एक और बात बताता हूं आपसे, बड़ी मजेदार बात है सर, आप भी सुनिए, दर्शकों को भी मजा आएगी। भारतीय जनता पार्टी ने साफ साफ कह दिया एकदम कि भैया अब हमें संघ की कोई आवश्यकता नहीं, हम पूर्ण हो गए हैं, हम बाकायदा ताकतवर हो गए हैं, संघ की हमें ना तो सिर्फ उसकी सिफारिश की जरूरत है और ना ही संघ के कार्यकर्ताओं की आवश्यकता है। अब संघ क्या कह रहा है कि मणिपुर देख लिए होते। अब संघ कह रहा है कि साहब ये 400 का अगर आपने नारा न दिया होता तो लोगों को संविधान पर डर नहीं रहा होता। तो संघ की एक बड़ी सिंपल सा उन्होंने शेर कहा, अब हम अपनी तरफ से कह रहे हैं संघ के नाम पर, कि गैरों से कहा तुमने और गैरों से सुना तुमने, अपनों से सुना होता, अपनों से कहा होता। तो आज की डेट में संघ ऊपर से ऑर्गेनाइजर के जरिए आपके ऊपर हमला बोल रहा है, मोदी जी के ऊपर। और सबसे बड़ी बात है, हमें मजा नहीं आ रही सर, हम तो ये देख रहे हैं कि लोकतंत्र के नाम पर जिस तरीके से इस पार्टी में दाल बट रही है, वो अपने आप में देखने वाली बात है जी।
और आपको इन सब में बड़ा मजा आ रहा है। दो सवाल है, रायबरेली या वायनाड?
आपको कल राहुल जी ने बहुत स्पष्ट कहा वायनाड में, उन्होंने कहा कि भाई दोनों मेरी दिल की प्रिय सीटें हैं, एक छोड़नी होगी, मेरी समझ में नहीं आ रहा, मैं डिलेमा में हूं, ये निर्णय राहुल गांधी जी के ऊपर रहने दीजिए, जो भी वो सीट छोड़ेंगे, लेकिन सीटें दोनों परिवार की है, परिवार की थी, और राहुल जी के दिल में दोनों सीटें बसती हैं।
अजय राय रहेंगे जाएंगे?
अजय राय जी ने क्या गलत काम किया है? अजय राय जी ने UTTAR PRADEsh में सम्मान का भाव दिया, नरेंद्र मोदी जी को नैतिक रूप से हराया है। अजय राय जी ने 1,52,000 वोट पर छोड़ दिया उस शख्स को, जो शख्स अपने को कहता था कि मैं 10 लाख से जीतूंगा। बनारस में, काशी में बमबम करी है Congress पार्टी और इंडिया गठबंधन की अजय राय ने, तो अजय राय जी को तो और महत्वपूर्ण और अच्छा होना चाहिए
अगला सवाल, 9 सीटों पर उपचुनाव, आपकी तो एक भी नहीं है, चाहिए
जी। है। देखिए, राजनीति जो सबसे बड़ी बात है, इंडिया गठबंधन का मैं केंद्रीय कोऑर्डिनेशन कमेटी का सदस्य नहीं हूं। श्री Akhilesh Yadav जी और राहुल गांधी जी, मल्लिकार्जुन खड़गे साहब हैं।
नहीं? क्यों दें आपको सीट? 9 में से एक भी आपकी नहीं तो क्यों दें आपको?
ये फैसला इन तीन लोगों को करने दीजिए, मैं और आप स्टूडियो में बैठ के नहीं करें तो बेहतर।
आप ये भी तो कह सकते हैं कि नहीं नहीं हाँ ठीक है, हमारा हक नहीं बनता है, जायज बात तो बोल सकते हैं।
नहीं, हम फिर सिंपल
अगर जायज बात अनिला सिंह बोल सकती हैं तो आप भी कह सकते हैं कि मेरा एक भी नहीं बनता है,
नहीं, अनिला सिंह जी बहुत योग्य प्रवक्ता, हमारी बड़ी बहन है, और हम उतने योग्य नहीं हैं।
तो आप भी तो योग्य हैं सर।
हम आपको बताएं, हम इतना जरूर हम जरूर जानते हैं कि
ये तो अन्याय कर रहे हो आप। ये कह दो कर्नल साहब को कि एक भी सीट हमारी नहीं है, हमें नहीं चाहिए।
हमें केंद्रीय कमेटी अभी जैसे जैसे चुनाव हुए थे, 3 सीटों पर उपचुनाव हुआ था, एक उन Congress को हमारी दी गई थी, मनोज क्या नाम हमारा मुकेश चौहान लड़ा था, 80,000 वोट पाए हैं, ऐसा थोड़ी है। यही लखनऊ में, जबकि उससे पिछले चुनाव में हमारे पास कुल वहां पे 2,000 वोट थे।
तो मतलब चाहिए आपको?
आप बात समझ नहीं, हम ये नहीं, हम तो सीधे सीधे ये कह रहे हैं इंडिया
नहीं नहीं, ये उदाहरण दे के दबाव बनाते हो। नहीं नहीं, ये उदाहरण दे के दबाव बना रहे हो आप।
गठबंधन 9 की 9 सीटों पर लड़ेगा और 9 की 9 सीटों पर जीतेगा।
ऑल राइट, मैं देव।